Hello student, I am Ankita Sahu, your teacher. तो आपका माइसीनिया की कला चल रहा था और माइसीनिया की कला मैंने लास्ट वीडियो में आपका ख़त्म किया था और लास्ट जूम मीटिंग पे भी आपका माइसीनिया की कला आपको समझा दिया था। तो उसके बाद आपका प्राचीन यूनान की कला टॉपिक स्टार्ट होता है, आर्ट ऑफ एशियंट ग्रीक। तो अब हम यूनान की कला के बारे में पढ़ेंगे। तो इसके पहले मैं आपको माइसीनिया की जो लास्ट वीडियो भेजी थी उसके बारे में थोड़ा सा बताती हूँ, देन हम देखते हैं प्राचीन यूनान की कला। तो इसमें आपको मैंने इनके समाधि गृह के बारे में बताया था। तो इनके जो दीवारें होती थी, दीवारों से यह घिरा होता था और इनका गलियारा होता था लगभग 120 फुट लंबा और 20 फुट चौड़ा, और ये जो है ऊपर से खुला हुआ होता था। मूल रूप से ये जो दीवार होती थी वो 34 फीट ऊंची होती थी और 18 फीट ऊंचा मिनोन शैली के हरे पत्थरों से बना होता था और इन पे जो है तांबे से अलंकरण किया जाता था और इसमें जो है मुख्य समाधि कक्ष में प्रवेश किया जाता था। तो इनका जो गलियारा होता था तो उसी उधर से ही इनकी एंट्री गेट इनका बनता था। तो आपको मैंने पिक्चर शेयर की है, आप लोगों ने देखा ही होगा। और इसके ऊपर एक कैपस्टोन भी बनाते थे ये लोग, जो इस समय की यंत्र कला का और टेक्निक का अद्भुत एग्जाम्पल माना जाता है या प्रमाण माना जाता है। तो उक्त सभी राजप्रसादों की भित्तियों को जो है ये वृषभ, युद्ध और पवित्र स्थल, जुलूस, आखेट, स्त्री पुरुष आदि विषयों से अलंकृत करते थे। इन टॉपिक्स को लेके ये काम करते थे। और एक जुलूस दृश्य में सभी मानव आकृतियाँ जो हैं उन्होंने पशु मुखौटा लगाया हुआ है। तो आपका जो इसमें यूनान में माइसीनिया की कला में सबसे फेमस समाधि गृह है ट्रेजरी ऑफ ऑटर्स, उसका पिक्चर भेजा था आप लोग को, तो आप लोग देख सकते हैं। और इस समय जब माइसीनिया की हेलेनिक सभ्यता चरमोत्कर्ष पर थी, तभी माइनर में इसका ट्रॉय में भी छठे नगर का चरमोत्कर्ष हो रहा था। ट्रॉय के युद्ध के 80 वर्ष पश्चात अर्थात 1104 ईसा पूर्व हेराक्लिड के नेतृत्व में यूनानी भाषा उत्तरी क्षेत्र के एक शक्तिशाली जाति डोरियन ने दक्षिणी यूनान को अधिकृत कर लिया। तो जो यूनानी दक्षिणी यूनानी थे उसको उन्होंने अपने अंडर ले लिया। किसने? डोरियन जातियों ने। तो आधुनिक इतिहासकार जो हैं वो इस जातियों को आगमन ही मानते हैं आक्रमण का, और इसे जो है यूनानी लोग हेराक्लिड के वंशज ही कहते थे। तो इसी समय एजियन प्रदेश में लौह युग का सूत्रपात होता है। इस समय यूनानी मिनोन हेलेनिक संस्कृति के कुछ तत्वों को भुला बैठे थे तथा कुछ आत्मसात कर चुके थे। यह जाति व संस्कृति सम्मिश्रण ही कालांतर में यूनान की महान शास्त्रीय सभ्यता की आधारशिला बनी। तो हम देखते हैं ये जो आपका जाति व संस्कृति सम्मिश्रण जो था, जो यूनान की महान शास्त्रीय सभ्यता की आधारशिला बनी। तो अभी हम शास्त्रीय सभ्यता आगे पढ़ेंगे यूनान की कला में। अभी हम यूनान कला की स्टार्टिंग पढ़ते हैं। तो देखते हैं आर्ट ऑफ एशियंट ग्रीक।
यूनानी सभ्यता का सर्वप्रथम उदय एजियन सभ्यता के रूप में होता है, जिनका प्रभाव परवर्ती यूनानी सभ्यता पर बहुत बड़ा था। तो इसका जो सर्वप्रथम उदय माना जाता है वो किसके? एजियन सभ्यता के रूप में माना जाता है। और इसका प्रभाव जो है आगे की आने वाली जो सभ्यता है यूनान में, परवर्ती यूनानी सभ्यता, उन पर भी पड़ा था। और डोरियन का यूनान में प्रवेश सभ्यता को नष्ट कर दिया। यूनान के इतिहास में 1200 से 900 ईसा पूर्व का समय अंधकार युग कहा जाता है। तो जब डोरियन का यूनान में प्रवेश जब हुआ तो इन्होंने क्या किया, इनकी जो सभ्यता थी उनको नष्ट कर दिया और इस, इसीलिए इस टाइम को जो है ये इनका अंधकार युग कहा जाता है, जो कि 1200 से 900 ईसा पूर्व का समय था। तो यूनानी इतिहास के इस अंधकार युग पर पुरातात्विक दृष्टि से कोई प्रकाश नहीं मिलता है। कला दृष्टि से जब इस समय के अवशेष बहुत कम हैं तथा इस युग का यूनानी इतिहास में बहुत कम महत्व हुआ है। तो जब डोरियन जाति ने यहाँ पे अपना अधिकार स्थापित कर लिया तो इस टाइम को अंधकार युग कहा जाता है और इस टाइम पे जो है कोई प्रकाश नहीं डाला है या फिर किसी भी कलाकृति की दृष्टि से यहाँ पे कोई साक्ष्य अवशेष नहीं मिलते हैं, बहुत कम प्राप्त हुए हैं। तो इसीलिए इस युग का यूनान के इतिहास में महत्व भी कम है। इस युग में प्राचीन राजनीति व्यवस्था टूट गई थी, युद्ध सामान्य घटना हो गए थे, कृषि कर्म व उद्योग धंधों का खात्मा हो गया था तथा जनता में अशांति व असुरक्षा की भावना बढ़ गई थी। तो इस युग में क्या हुआ, राजनीति व्यवस्था टूट गई थी, इनका जो शासक था या इनका शासनकाल था वो बहुत कमज़ोर पड़ गया था और इस टाइम पे जो है वो युद्ध जो है यहाँ पे होते रहते थे और इनको आराम से कृषि कर्म और जो उद्योग थे इन, इनका खात्मा कर रहे थे और इनकी जो जनता थी उसमें अशांति और असुरक्षा बहुत बढ़ गई थी और यहाँ पे जो है जो है आक्रमण बहुत होते रहते थे। तो ऐसी परिस्थितियों में साहसी व महत्वाकांक्षी व्यक्तियों के लिए अपने बाहुबल से स्थानीय जनता को अपने अधीन करना, युद्ध व लूटपाट द्वारा यह अर्जित कर धन अर्जित करना, यहाँ पे धन होगा यहाँ की जगह पे, तो ये आप इसको सही कर लेना। तो यहाँ पे धन अर्जित करना कठिन नहीं था। जब इनकी राजनीति व्यवस्था टूट गई, इनका शासक जो था वो शासनकाल यहाँ पे दुर्बल हो गया, तो इस टाइम पे क्या हुआ, जो यहाँ पे साहसी व्यक्तियों के लिए जिनके पास बल था तो वो जो यहाँ की स्थानीय जनता थी इनको अपने अधीन करना बिल्कुल भी कठिन नहीं था और यहाँ पे युद्ध करके लूटपाट करके ये लोग चले जाते थे और उनसे धन अर्जित करना कठिन नहीं था, आराम से यहाँ पे लूटपाट करके चले जाते थे लोग। तो इस प्रकार अब आगे देखते हैं कि क्या हुआ यूनान की कला में। उनके इन कार्यों के आधार पर भाट गीतों की रचना करते थे। यह गीत तो यूनान के ही नहीं यूरोप की भी प्राचीनतम साहित्य थे। तो ये सब कामों को लेके या फिर इन विषय को लेके जो भाट थे उन्होंने गीतों की रचना भी की है। तो यूनान के ही नहीं, यूरोप के भी प्राचीन के साहित्य ये गीत माने जाते हैं। इस कारण इस युग को वीर काल भी कहा जाता है, क्योंकि इस टाइम पे गीत बनाए जाते थे। और सुकरात, प्लेटो व अरस्तु जैसे प्राचीन यूनानी दार्शनिकों का भी उदय यहीं से होता है। कहाँ से? यूनान से होता है। आप लोग एस्थेटिक की क्लास में पढ़ ही रहे हो अभी तक। प्लेटो, अरस्तु और सुकरात ये सारे दार्शनिक जो बहुत ही प्रसिद्ध हैं, तो इनका भी उदय कहाँ से होता है? यूनान से होता है। और यूनानी कला सौंदर्य का मूर्तिमान रूप है। यूनानी हृदय से ही सौंदर्य की उपासना करते थे और सौंदर्य ही उनका धर्म था। तो यहाँ पे जो कला है वो सौंदर्य का मूर्तिमान मानते थे, सुंदरता की दृष्टि से देखते थे कलाओं को और यूनानी हृदय से सौंदर्य की उपासना करते थे। तो ये जो है सौंदर्य की उपासना करते थे, मतलब आप सारी चीज़ों में इन्होंने सुंदरता देखना स्टार्ट कर दिया और सौंदर्यता ही उनका धर्म बन गया। तो वस्तुतः यूनानी सभ्यता और संस्कृति अति प्राचीन है। उनकी गणना विश्व की प्राचीनतम संस्कृतियों में की जाती है। मिस्र, चीन, मेसोपोटामिया तथा सिंधु की नदी घाटी सभ्यताएँ अपने अतीत गौरव के लिए विख्यात हैं। यूनानी व रोमन सभ्यता को पाश्चात्य सभ्यता का पालना कहा गया है। तो ये जो यहाँ की सभ्यता थी, पहली यूनानी सभ्यता और जो संस्कृति है वो बहुत प्राचीन मानी जाती है, सबसे पुरानी मानी जाती है और उसकी गणना विश्व की प्राचीनतम संस्कृतियों में की जाती है। जो पुरानी संस्कृतियाँ रही हैं विश्व की सबसे पुरानी पुरानी संस्कृति, तो उसमें इसको काउंट किया जाता है, गणना की जाती है उसकी। तो उसमें कौन कौन सी पुरानी सभ्यताएँ थी आप लोग को पता है, बता भी रखा है। मिस्र की और चीन की, मेसोपोटामिया की सभ्यता और सिंधु नदी घाटी सभ्यता जो कि अपनी भारत की है। और यहाँ पे इनके लिए अतीत इनका गौरव जो है वो विख्यात है। तो यूनान व रोमन की जो सभ्यता है वो पाश्चात्य मतलब वेस्टर्न की तरफ जो था तो उसको ये लोग पालना कहते हैं। यूनानी और रोमन सभ्यता को पाश्चात्य सभ्यता का पालना कहा जाता है। तो ये आपका यूनान की सभ्यता के बारे में था। अब हम आगे देखते हैं कि और क्या है। तो आज भी यूनानी कला में वही चुंबकीय आकर्षण सौम्यता है जो पहले था। सच्ची कला शाश्वत होती है तथा देश काल की मर्यादा से परे सभी को आनंद प्रदान करने वाली होती है। तो यूनानी कला को इन्होंने बताया कि चुंबकीय आकर्षण है, सौम्यता है जो पहले थी, ये अपनी तरफ आकर्षित करती है। इनकी जो कलाएँ हैं और जो सच्ची कलाएँ होती हैं वो शाश्वत होती हैं, कभी नष्ट न होने वाली होती हैं तथा देश काल की मर्यादा से परे होती हैं और आनंद प्रदान करने वाली होती हैं। तो आप लोग अभी ये एस्थेटिक में भी पढ़ ही रहे हो कि किस प्रकार जो कला होती है वो आनंदप्रद होती है।
और यूनानी कला में सम्राटों की दीर्घ मूर्तियाँ नहीं बनी हैं, जैसे कि मिस्र की कला में फ़रोह से, फ़रोह की मिली थी। तो इस टाइम पे क्या हुआ, सम्राटों की बहुत बड़ी बड़ी मूर्तियाँ नहीं बनाई गई थी। जैसे कि आप लोगों ने मिस्र की सभ्यता में देखा था फ़रोह की मूर्तियाँ कैसे बनते थे, खुफू खफरे ने कैसे अपने पिरामिड के साथ साथ वहाँ पे मूर्तियाँ को, मूर्तियों का भी निर्माण करवाया था। तो केवल देवताओं की ही मूर्तियाँ विस्तृत परिणाम में मिलती हैं। देवताओं की मूर्तियाँ बनाई गई थी सिर्फ यहाँ पे। तो इस सृष्टि में शाश्वत के स्थान पर क्षणिक एवं तत्कालीन को व्यक्त किया है। यूनानी कला में एक दिशाहीन लोच है, जबकि मिस्री कला में संयम है। तो यहाँ पे बता रहे हैं कि शाश्वत के स्थान पर क्षणिक मतलब कुछ समय तक रहने वाला और तत्कालिक को व्यक्त किया है किसमें, यूनान की कला में। और यूनानी कला में एक दिशाहीन लोच है। तो यहाँ पे एक कमी बता रहे हैं कि इसमें जो है कोई दिशा नहीं है, जैसे कि मिस्री कला में संयम था उस प्रकार। तो यद्यपि कलाकृति जड़ होती है, शारीरिक अवयवों की बाहरी सीमाओं, भार, दृष्टि बिंदु के समन्वय से आकृतियों में जो गतिशीलता अनुभव की जाती है, यूनानी कलाकार ने उसका पूर्ण उपयोग किया हुआ है। तो जो कलाकृति जड़ होती हैं, बेकार होती हैं, तो वो शारीरिक अवयवों की बाहरी सीमाओं, भार, दृष्टि बिंदु के समन्वय से आकृतियों में जो गतिशीलता का अनुभव होता है, उसको ही यूनानी कलाकार क्या मानते हैं, पूर्ण रूप से उसका प्रयोग करते हैं। यूनानी कलाकारों के लिए भौतिक एवं दृश्य जगत ही सत्य था। जीवन को अधिक पूर्ण बनाने की चेष्टा को ही वे अपना लक्ष्य मानते थे। इसी कारण उनके देवता भी मानवीय आकांक्षाओं के आदर्श रूप मात्र थे। तो जो यूनानी कलाकार हैं, तो जो उनका दृश्य जगत है, जो सामने दिखता है और जो भौतिक रूप है, उसी को क्या मानते थे, जो सत्य था उसी को जीवन को अधिक पूर्ण बनाने की चेष्टा को ही वे अपने लक्ष्य मानते थे कि इसी से हमारा जीवन जो है वो पूर्ण होगा या हमारा लक्ष्य जो है वो पूर्ण होगा। तो इसी कारण उनके देवता भी मानवीय आकांक्षाओं के आदर्श रूप मात्र थे। तो अभी आप लोग देखेंगे कि यहाँ पे किस प्रकार देवी देवताओं की मूर्तियाँ ये लोग बनाते थे यूनान की कला में। तो आपका भी यूनान की कला अधूरा है, अभी आपका जो है इसके बारे में बताऊंगी आगे। और इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कोई चीज़ें नहीं समझ में आ रही हों तो मुझे जूम मीटिंग पर डिस्कस करें मेरे साथ, या फिर मैसेज करके पूछ सकते हैं। Thank you.